वेलकम बैक फ्रेंड, मैं आनंद श्रीवास्तव आपके YouTube channel Endless Study Center पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। और आज आप लोगों के लिए मैं पर्यावरण अध्ययन का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री लेकर आया हूं। इसके पहले मैंने दो प्रैक्टिस सेट आपको दिए हुए हैं जो कि आप लोगों के रिस्पांस काफ़ी अच्छे रहे और आप लोगों के मैक्सिमम क्वेश्चन सही हुए। और आई होप कि ये भी प्रैक्टिस सेट आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगेगा। इसमें कुछ एक दो क्वेश्चन रिपीटेड हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रखते हैं, इसलिए उनको रिपीट किया गया है। और आज कुछ टेक्निकल एरर के कारण मैं कोई भी मॉर्निंग से वीडियो नहीं अपलोड कर पाया हूं, तो इसके लिए मैं क्षमा याचित हूं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करेंगे, यदि आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यदि आप CTET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी प्रदेश स्तरीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं यानी टीईटी की तैयारी कर रहे हैं, तो मेरा चैनल आप लोगों के लिए काफ़ी लाभदायक सिद्ध हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर डेली आपको प्रैक्टिस सेट साथ ही साथ स्टडी मटेरियल भी मिल रहे हैं। तो इसलिए इस चैनल को बिल्कुल भी मिस मत करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, उसे संबंधित अपने व्हाट्सअप या ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, और आप लोगों को भी मैं बता दूं, पर्यावरण अध्ययन वाले सेक्शन में आपके कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान से भी एक दो प्रश्न होते हैं, एक दो प्रश्न आपके इतिहास से भी होते हैं। तो इसलिए इसमें एक इतिहास का पहला प्रश्न जो है, पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट डैश पर नियंत्रण के लिए लड़े, यानी किस राज्य के लिए लड़े हुए थे जो कि हर्ष के बाद शक्ति का प्रतीक था। तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा आपका बी सही हो जाएगा, यानी कन्नौज के लिए लड़े हुए थे। बाकी ए, सी और डी इसका आंसर नहीं होगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, धातु के अमलगम में दूसरा तत्व होता है, तो इसमें से कौन सा आंसर आपका सही होगा, ए बी सी डी। तो 122 का जो आंसर सही हो जाएगा डी, यानी पारा जो होता है, मरकरी होता है, वो धातु के अमलगम में दूसरा तत्व होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यदि किसी विलयन का पीएच मान जो है टू है तो यह है, यह क्या है? तो आपको मैं बता दूं, पीएच मान जो निर्धारण होता है पैमाना, वो एक से लेकर चौदह तक होता है। और सात जो होता है, सात अगर किसी लिक्विड का पीएच मान सेवन आता है तो उदासीन हो जाएगा, और सात से नीचे जितने मान रहेंगे यानी छः पाँच चार तीन दो एक, ये अम्ल हो जाएंगे, और सात से ऊपर जितने रहेंगे वो क्षार हो जाएंगे। तो इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है, यदि किसी वैल्यू किसी विलयन का पीएच मान जो है टू है तो वो क्या होगा? तो देखिए सात से जैसे जैसे नीचे आएगा वैसे वैसे वो आ, आपका अम्ल होता जाएगा, और यहाँ पे दो अगर मान पूछा हुआ है तो प्रबल अम्ल हो जाएगा, इसलिए इसका आंसर सी सही हो जाएगा, यानी प्रबल अम्ल हो जाएगा। और सात से जैसे जैसे ऊपर हो जाए होता जाएगा वो वैसे वैसे वो प्रबल क्षार होता जाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर सही हो जाएगा सी, यानी प्रबल अम्ल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो आपका आंसर ए सही हो जाएगा, ऋग्वेद सबसे प्राचीनतम वेद है, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगर सी सामवेद की बात करें तो इसे संगीत का जनक भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें बहुत मात्रा में संगीत जो है मिलते हैं सामवेद में। ये भी क्वेश्चन पूछता है कभी कभी। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कहाँ सींग युक्त गैंडा मिलता है, यानी सींग वाले गैंडे कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा बी सही हो जाएगा, असम में पाए पाए जाते हैं। और कौन सा वो अभ्यारण्य है? तो वो काजीरंगा अभ्यारण्य है, वहाँ पर आ, सींग वाले जो है गैंडे पाए जाते हैं। अभी प्रश्न महत्वपूर्ण दोनों प्रकार से पूछता है कि सींग युक्त गैंडे किस अभयारण्य में मिलते हैं, तो वो काजीरंगा में मिलते हैं, और काजीरंगा कहाँ पे है? असम में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक उदासीन पिंड होता है, क्या होता है? केवल धनात्मक आवेश, कोई ऋणात्मक आवेश नहीं, या फिर केवल ऋणात्मक आवेश, कोई धनात्मक आवेश नहीं, या फिर ऋणात्मक एवं धनात्मक आवेश बराबर मात्रा में, या कोई आवेश नहीं होता है। तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा डी सही हो जाएगा, यानी कोई भी आवेश नहीं होता है किसी भी पिंड में। उदासीन पिंड जो है ना धनात्मक होगा न ऋणात्मक होगा, वो बिल्कुल जीरो होगा, इसलिए कोई भी आवेश इसमें नहीं होता। इसका आंसर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गोवा के दक्षिण का पश्चिमी घाट कहलाता है, तो क्या कहलाता है? ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा, मालाबार तट कहलाता है या मालाबार घाट कहलाता है। आंसर ए सही हो जाएगा। 128 देखते हैं, डीडीटी है, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये कीटनाशी होता है तो इसको क्या बोलते हैं? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा ए सही हो जाएगा, एक एंटीबायोटिक है ये डीडीटी। आप देखते हैं अधिकतर जब जहाँ नाले वाले के पास मच्छर वगैरह ज़्यादा हो जाते हैं तो वहाँ पर ये छिड़काव किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, डीडीटी का छिड़काव किया जाता है, तो क्या है, एक एंटीबायोटिक है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? तो आपके ये जीएस से भी संबंधित क्वेश्चन है और आपका एनवायरनमेंट से भी संबंधित है, तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा, बहलोल लोधी ने जो है लोधी वंश की स्थापना की हुई थी। अगर क्वेश्चन ये पूछता है लोधी वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन था, तो वो आंसर हो जाएगा सिकंदर लोधी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु जल प्रदूषण के सूचक के रूप में काम आता है? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा 130 का डी सही हो जाएगा, कॉलीफार्म जो होता है जीवाणु जल प्रदूषण सूचक के रूप में काम में आता है। यानी जल प्रदूषण का जो सूचक वाला जीवाणु होता है, किस जीवाणु की उपस्थिति का जल को प्रदूषित माना जाता है, तो वो कॉलीफार्म हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा आठ का एक विद्यार्थी एक मिश्रण के अवयवों को पृथक करने के लिए एक प्रयोग करता है, प्रयोग के तरीके की सारणी दी गई है, आ व भा क्रमशः क्या होंगे? इस प्रकार के क्वेश्चन अधिकतर सीटेट में मिलते हैं। तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा 131 का आपका ए सही हो जाएगा, यानी लोहे की कीलें योम बालू। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बुद्ध का जन्म स्थान यानी बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, लुम्बिनी में हुआ था। और बुद्ध ने सबसे पहला ज्ञान कहाँ दिया हुआ था? तो बोध गया में दिया हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोणार्क मंदिर अवस्थित है। देखिए ये क्वेश्चन अभी आपकी अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक लिखित परीक्षा में यूपी में ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा 133 का सी सही हो जाएगा, उड़ीसा में है। कोणार्क मंदिर जो है अवस्थित है कहाँ पर? उड़ीसा के पुरी में है। पुरी भी आप लिख सकते हैं, उड़ीसा भी लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संतुलित समीकरण है तो इसका कौन सा समीकरण का दिया हुआ एवं डी का मान क्रमानुसार क्या होगा? तो इसमें डी का मान पूछ रहा है, तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा 134 का बी सही हो जाएगा, 2222 हो जाएगा। ठीक है ना।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकारों के उपयोग का एक उदाहरण नहीं है? देखिए आपका कॉन्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन आ गया, संविधान से, तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा, यानी समान पद पर कार्य कर रहे महिलाओं और पुरुष द्वारा समान वेतन प्राप्त करना जो है मौलिक अधिकारों के उपयोग का उदाहरण नहीं है, यानी ये मौलिक अधिकार नहीं है। बाकी सारे जितने हैं वो मौलिक अधिकार के अंतर्गत आ जाएंगे आपके। 133, 136 नंबर देखते हैं, रासायनिक अपक्रिया के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा। रासायनिक अपक्रिया में रासायनिक बंधों का टूटना व बनना होता है, ठीक है। ये साइंस से क्वेश्चंस भी आते हैं आपके पर्यावरण में, रसायन विज्ञान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रतिवर्ती क्रिया में प्रतिवर्ती चाप निम्नलिखित द्वारा बनता है, तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा बी सही हो जाएगा। संवेदांग, संवेदांग से मेरुरज्जु बनता है, मेरुरज्जु से मांसपेशियां, यानी एक ये सीक्वेंस में है, इसका आंसर बी सही हो जाएगा। और ये क्वेश्चन थोड़ा सा मैंने प्रैक्टिस सेट जो है ऐसा लिया हुआ है कि थोड़ा सा हो सकता है आप लोगों के लिए टफ लगे, क्योंकि आ, आप लोगों के मार्क्स जो है काफ़ी सही आ रहे थे, इसलिए आपकी तैयारी जो है थोड़ी सी हाई लेवल की मैं करवाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए थोड़े से एक दो क्वेश्चन हो सकता है आपको टफ लगे, बाकी सब नॉर्मल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जर्मनी के एकीकरण के पीछे किसका दिमाग था? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा, यानी बिस्मार्क का जो है दिमाग था जर्मनी को एकीकरण करने में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व था, तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा ए सही हो जाएगा, तीन सौ बयासी जनसंख्या घनत्व था। यदि एक चुंबक की छड़ को लंबाई से चार टुकड़ों में काटा जाए तो ध्रुवों की कुल संख्या कितनी हो जाएगी? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा, आठ संख्या हो जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट 2010 में भारत का स्थान है, तो कौन सा स्थान, यानी 2010 में भारत का कौन सा स्थान था? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा बी सही हो जाएगा, यानी 119 स्थान था, 119। अगला क्वेश्चन देखते हैं, माओवादी आक्रमण के कारण समाचारों में रहा दंतेवाड़ा अवस्थित है। ये भी एक तरीके से आपका जीएस का भी क्वेश्चन कह सकते हैं और पर्यावरण की दृष्टि से तो इम्पोर्टेंट है क्योंकि बहुत ज़्यादा वहाँ पर वन वगैरह पाए जाते हैं, तो ये नक्सली क्षेत्र भी माना जाता है दंतेवाड़ा। तो कहाँ पर था? इसका आंसर जो सही हो जाएगा बी सही हो जाएगा, छत्तीसगढ़ में है, ये माओवादी क्षेत्र पाया जाता है। 143 नंबर देखते हैं, जनसंख्या मानव पूंजी बन जाती है जब निवेश किया जाता है, तो क्या निवेश किया जाता है? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा डी सही हो जाएगा, क्योंकि शिक्षा में, प्रशिक्षण में, स्वास्थ्य सुविधाओं में जब निवेश किया जाएगा तो जनसंख्या क्या बन जाएगी? मानव पूंजी बन जाएगी। और अदरवाइज इन सब में निवेश नहीं किया, यानी शिक्षा अच्छी अगर नहीं दी जाती है, प्रशिक्षण अगला अच्छा नहीं दिया जाता है, स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी नहीं दी जाती हैं, तो जनसंख्या एक अभिशाप बन जाती है। तो इसका आंसर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भोजन पकाते समय कभी-कभी बर्तन के पेंदे की बाहरी सतह काली हो जाती है, इसका अर्थ है। देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपको सीटेट में मिलेंगे। तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा 144 नंबर का सी सही हो जाएगा, ईंधन पूर्ण रूप से नहीं जल रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पैनक्रियाज यानी अग्नाशय जिसे बोलते हैं में होती है, तो क्या होती है? इसका आंसर हो जाएगा सी, दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, अंतःस्रावी और बहिस्रावी, ठीक है ना। अग्नाशय में दो प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, अंतःस्रावी और बहिस्रावी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है? ये भी साइंस का क्वेश्चन, लेकिन पर्यावरण में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, महत्वपूर्ण भी है, तो आप लोगों को पता भी होगा। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स होता है, यानी हड्डियों से संबंधित बीमारियां होती हैं। तो 146 का ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक ताज़ा अंडा शुद्ध पानी में डूब जाता है लेकिन नमक के संतृप्त विलयन में तैरता रहता है, इसका कारण क्या है? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा सी सही हो जाएगा, नमक के पानी का उच्च घनत्व है, इसलिए नमक वाले पानी में अंडा जो है तैरता रहता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस विधि द्वारा प्रयोगशाला में ऑक्सीजन गैस बनाई जाती है? थोड़ा सा रसायन के क्वेश्चन इसमें इंक्लूड हैं, क्योंकि इधर मैं देख रहा हूँ जितने भी टेट या CTET के एग्जाम हुए हैं तो उसमें रसायन क्वेश्चन, रसायन विज्ञान के भी क्वेश्चन पूछे गए हुए थे, इसलिए इसमें चार पाँच क्वेश्चन आपके रसायन विज्ञान से संबंधित हो गए। तो इसमें से किस विधि द्वारा प्रयोगशाला में ऑक्सीजन गैस बनाई जाती है? तो इसका आंसर जो सही हो जाएगा ए सही हो जाएगा। के सी एल ओ थ्री को एम एन ओ टू के साथ गर्म करने पर प्रयोगशाला में ऑक्सीजन गैस बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 149, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान सभा के सदस्य नहीं थे? तो इसका आंसर सही हो जाएगा सी, श्री रणवीर सिंह हुड्डा जो है संविधान सभा के कभी सदस्य नहीं थे। बाकी ए, बी और डी में जो नाम है ये सभी लोग संविधान सभा के सदस्य थे। एक गेंद किसी बेग से ऊपर की ओर उछाली जाती है, यह 50 मीटर ऊंचाई तक जाकर फेंकने वाले के पास लौट आती है, तो इसका आशय क्या है? तो इसका आशय जो हो जाएगा सी हो जाएगा सही, इसका कुल विस्थापन शून्य है, इसीलिए वापस ये लौट आती है, ठीक है। तो आज के 30 क्वेश्चन कंप्लीट हुए और I hope आपको काफ़ी अच्छा लगा हुआ प्रैक्टिस सेट, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने मार्क्स भी ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, thanks for दोस्तों, thank you, और वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा और लाइक भी करिएगा।